Welcome students. जैसा कि कल के वीडियो में हमने बताए थे चैप्टर फाइव लैंगिक असमानता, ये Civics का है, ठीक है। इसमें हमने बताया थे कि किस तरह से हमारे समाज में जो है लैंगिक असमानता बताई जाती है और ये किन किन आधारों पर होती है और इसके क्या प्रभाव होते हैं, ये सभी टॉपिक्स पर हम डिस्कशन कर चुके हैं। आज हम न्यू टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। आज की जो टॉपिक है वह है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है, महिलाएँ, महिला उत्थान के लिए संवैधानिक व्यवस्थाएँ, यानी महिलाएँ जो पीछे रह गई है, ठीक है, यानी महिलाओं की जो बहुत सारी समस्याएँ रही है समाज में, उसको ठीक करने के लिए, उस उत्थान के लिए संविधान में कुछ व्यवस्थाएँ बनाई गई है, ठीक है, कानून बनाया गया जिसके तहत उन्हें संवैधानिक व्यवस्था मिल पाए। इसके क्या-क्या पॉइंट है, ठीक है, इसके क्या-क्या व्यवस्थाएँ बनाई गई महिलाओं के लिए। तो फर्स्ट पॉइंट में आप देख पा रहे हैं, संविधान द्वारा यह सुनिश्चित किया गया कि कानून के समक्ष सभी व्यक्ति समान है। यानी संविधान में यह बता दिया गया, ठीक है, कि चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, सबकी जो है अधिकार जो है, ठीक है, सबका समान है, ठीक है, ऐसा संविधान के कानून में बताया गया है। पॉइंट नंबर टू में देख पा रहा है, हमारा संविधान जो है धर्म, वर्ण, जाति, वंश, लिंग, जन्म स्थान या इनसे से इनमें से किसी के भी आधार पर नागरिकों के बीच भेदभाव का निषेध करता है। यानी यहाँ पर बताया गया है कि हमारा जो संविधान बनाया गया, ठीक है, उस संविधान में वर्णन किया गया है, चाहे कोई धर्म का हो, वर्ण कोई हो, जाति कोई भी हो, वंश, लिंग, जन्म स्थान, इसमें से किसी के भी आधार पर नागरिकों के बीच भेदभाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर कोई इस, इस सब के आधार पर अगर भेदभाव करता है तो उसको जो है उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ऐसा संविधान में बताया गया है। नंबर थ्री, संविधान प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षा और रोजगार के समान अवसर उपलब्ध कराता है। हमारे संविधान में यानी कानून में यह बता दिया गया कि कोई भी व्यक्ति हो, उसे जो है शिक्षा और रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना होगा, ठीक है, ऐसा संविधान में बता दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट फोर की बात करें, तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यह सुनिश्चित करते हैं कि फ़र्स्ट क में दिखाया गया है, पुरुषों और महिलाओं को समान कार्य के लिए समान वेतन मिले। देखो, होता क्या है कि महिलाएँ पुरुष दोनों समान काम करते हैं, लेकिन महिलाओं को कम मजदूरी दी जाती है और पुरुषों को ज़्यादा दिया जाता है महिलाओं की तुलना में। लेकिन ऐसा नहीं, नीति निर्देशक सिद्धांत में सुनिश्चित कर दिया गया कि पुरुष हो चाहे महिला हो, दोनों का समान कार्य करता है तो उसे समान वेतन भी मिलना चाहिए। ठीक है, सेकंड है, पुरुषों और महिलाओं को समान रूप से कार्य की उचित व मानवीय दशाएँ उपलब्ध रहे। यह है, महिलाओं को ऐसे कार्य में न लाया जाए जो उस उनकी आयु और सामर्थ्य के अनुकूल हो। यानी यहाँ पर यह बता दिया गया है कि महिलाओं को कुछ ऐसे काम भी होते हैं, महिलाओं बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिनमें महिलाओं को नहीं लाया जाए, अगर लाया भी जाए तो उनकी आयु और उनकी सामर्थ्य को देखते हुए भी लाया जाए। ठीक है, ऐसा यहाँ पर बता दिया गया है। ठीक है, नंबर फाइव, नंबर फाइव में बताया गया है कि मौलिक कर्तव्यों में, मौलिक कर्तव्य हमारा है जो कि आप पढ़ चुके हैं, ठीक है, मौलिक कर्तव्यों में यह उल्लेख किया गया है कि ऐसा कोई भी कार्य न किया जाए जो महिलाओं की गरिमा को चोट पहुंचाए। यानी मौलिक कर्तव्य में बता दिया गया है कि ऐसा काम न किया जाए जिससे महिलाओं के सम्मान, गरिमा, ठीक है, में उनको चोट पहुंचे, उन्हें नुकसान हो, उन्हें तकलीफ हो, ऐसी कोई कार्य नहीं करना चाहिए। ठीक है, ऐसा मौलिक कर्तव्यों में उल्लेख किया गया है। ठीक है, <clears throat> आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आपके सामने कुछ के नाम आ रहे हैं। श्रीमती इंदिरा गांधी जी हैं, श्रीमती श्रीमती किरण बेदी जी हैं, एम एस सुब्बालक्ष्मी जी हैं, अरुंधति राय हैं, ठीक है, मेधा मेधा पाटकर हैं और पीटी उषा हैं। आप यहाँ पर इन महिलाओं को देख पा रहे हैं जिन्होंने अपने बल पर बहुत बड़े-बड़े कारनामे कर दिए गए हैं, किए हैं उन्होंने। ठीक है, यहाँ पर देख पा रहा है आपका महिला सशक्तिकरण का अर्थ है महिलाओं को अपनी पहचान स्थापित करने को करने और समाज में अपनी हैसियत बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करना।
देखिए, बात आती है महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण का मतलब होता है कि महिलाएँ जो पहले चार दीवारी के अंदर जो होती थी, उसे अब जो है समाज में अपना गरिमा को दिखाना होगा। तो इसे महिलाओं का अपनी पहचान स्थापित करने और समाज में अपनी हैसियत बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करना ही कहलाता है महिला सशक्तिकरण। महिलाओं के लिए शिक्षा और अवसरों की उपलब्धता में वृद्धि के कारण अनेक क्षेत्रों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ी है। हमारी भूतपूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी, मैग्सेसे पुरस्कार विजेता Kiran Bedi, Bharat Ratna M S Subbulakshmi, Booker पुरस्कार विजेता अरुंधति राय, प्रसिद्ध धावक उड़न परी पीटी उषा, सामाजिक कार्यकर्ता मेधा पाटकर आदि इसके ज्वलंत उदाहरण। आपको यहाँ पर कुछ जो हैं, हम आपके सामने जो स्क्रीन, वीडियो के स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये वे महिलाएँ हैं जिन्होंने अपने बल पर इस समाज में प्रतिष्ठा स्थापित की और बहुत सारे पुरस्कार से इन्हें सम्मानित भी किया गया है। ठीक है, भारत सरकार द्वारा वर्ष 2001 को महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया। प्रतिवर्ष 8 मार्च का दिन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको बताना होगा 8 मार्च, और यह लागू किया गया 2001 को। ठीक है, 2001 8 मार्च को यह अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को, यानी कहा जाए कि यह अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेवल पर पूरे विश्व में यह मनाया जाता 8 मार्च 2001 को। ठीक है, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा के लिए हमारे देश में वर्ष 1990 में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि महिला आयोग की स्थापना कब की गई? ठीक है, तो आपको बताना होगा 1990 यानी 1990 को ये जो है स्थापित किया गया। नेक्स्ट टॉपिक आपके सामने आ रहे हैं महिला कल्याण के लिए बनाए गए कानून, यानी महिला का कल्याण हो, महिलाओं की उन्नति हो, महिलाओं के महिलाओं जो है वह समाज में अपने प्रतिष्ठा बनाए रखे, इसके लिए सरकार ने कुछ कानून बनाए हैं। ठीक है, ये कानून को मैं बताना चाहता हूँ। फर्स्ट है पंचायती राज और नगर पालिका कानूनों में यह व्यवस्था की गई है कि स्थानीय निकायों में कम से कम एक तिहाई सीट महिलाओं के लिए आरक्षित हो। देखो, बहुत बड़ी यहाँ बात, बात की गई है कि चाहे पंचायती राज्य हो चाहे नगर पालिका हो, ठीक है, उसे जो है कानूनी व्यवस्था के तौर पर यानी कानूनी रूप से जो है स्थानीय निकायों में कोई भी अगर रिक्तियां आती है गवर्नमेंट की ओर से, ठीक है, तो उसमें कम से कम एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब होता है, ठीक है, कि सौ भाग का जो है एक बटा ती, तीसरा भाग जो है महिलाओं को मिले, यानी एक तिहाई सीट महिलाओं के लिए आरक्षित किया जाए, ऐसा जो है कानून में पारित कर दिया गया, ठीक है। सेकेंड पॉइंट हम देखते हैं कि यदि किसी फैक्ट्री में तीस से अधिक महिला कर्मचारी हो तो वहां शिशु सदन की स्थापना अनिवार्य कर दी गई है। यानी कहा गया है कि यदि कोई फैक्ट्री है, इंडस्ट्रीज है, अगर वहाँ थर्टी महिला से अधिक कर्म महिला कर्मचारी अगर है, ठीक है, तो वहाँ शिशु सदन, शिशु सदन का मतलब होता है कि जो महिलाएं वहाँ पर वर्क कर रही है, जो एम्प्लॉय है, ठीक है, वहाँ वर्क कर रही है, तो उनके बच्चों की देखभाल करने के लिए वहाँ व्यवस्था की जाए, ऐसा कानून में बनाया गया है, ठीक है। थर्ड पॉइंट आप देख पा रहे हैं, वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के समान परिश्रम अधिनियम द्वारा महिलाओं को समान कार्य के लिए पुरुषों के समान वेतन प्राप्त करने का अधिकार दिया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में ऐसा बता दिया गया कि दोनों तो पुरुष हों चाहे महिला हो, उन्हें तो जो है दोनों बराबर काम करते हैं, तो वेतन भी जो मिलना चाहिए वह क्या मिलना चाहिए, समान मिलना चाहिए, दोनों को बराबर मिलना चाहिए, ठीक है, और यह घोषित कर दिया गया है, ठीक है। नंबर चार है बाल विवाह निषेध अधिनियम 1978 द्वारा 18 वर्ष से कम आयु की बालिकाओं के विवाह को गैर कानूनी घोषित करा दिया गया है। यानी बाल विवाह जो अधिनियम पारित हुआ 1978 में, उसमें यह नियम बना दिया गया कि 18 वर्ष से कम आयु की अगर कोई बालिका अगर है, ठीक है, तो उसका विवाह नहीं हो सकता है। 18 वर्ष से कम आयु की जो महिलाएं होती है, बालिकाएं होती है, उनको गैर कानूनी घोषित कर दिया गया, यानी वह विवाह नहीं कर सकती है और माता-पिता उन्हें नहीं करवा सकते, ऐसा कानून में पारित कर दिया गया, ठीक है। नंबर फाइव है, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा के लिए कुछ विशेष कानून बनाए गए हैं। महिलाओं की जो है अधिकार, उनके अधिकार को <clears throat> सुरक्षित रखने के लिए कुछ कानून बनाए गए हैं, जैसे कि दहेज निषेध, देख पा रहे हैं, दहेज निषेध अधिनियम, सती निवारण अधिनियम, घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम, ये पॉइंट है जो कि महिलाओं को इस समाज में प्रतिष्ठा प्रदान। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि दहेज के लिए महिलाओं को उत्पीड़न करते हैं, ठीक है, उनके ऊपर घरेलू दबाव बनाते हैं, ठीक है। तो ये सब जो है सती निवारण अधिनियम, तो ये सभी महिलाओं की रक्षा के लिए कानून बना दिया गया, ठीक है। अपनी सहायता यानी स्वावलंबन ही सबसे अच्छी सहायता है। अतः यह आवश्यक है कि प्रत्येक महिला समाज में समान स्थिति प्राप्त करने के लिए अपनी सहायता स्वयं करे, यानी स्वयं प्रयास करे। इसके लिए भी यह आवश्यक है कि वह शिक्षित हो। बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ राज्य सरकार सरकारें निर्धन परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान कर रही है। यहाँ पर बताया गया है कि देखिए, सरकार ने तो बहुत सारे कानून नियम बना दिए हैं, लेकिन फिर भी हमारे समाज में यह कानून नियम लागू नहीं होती है, क्योंकि हमारे समाज में ऐसे कुछ लोग हैं जो यह चीज़ों को मानने से इनकार करते हैं, ठीक है। तो इसको ठीक करने के लिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर बताया गया है कि महिलाएं स्वयं, ठीक है, यानी स्वावलंबन हो, यानी अपनी सहायता खुद करें, ठीक है। यानी प्रत्येक महिला समाज में समान स्थिति प्राप्त करने के लिए अपनी सहायता स्वयं करे, यानी स्वयं प्रयास करे कि हम कैसे अपने समाज में प्रतिष्ठित हो, ठीक है। इसके लिए आवश्यक है कि महिलाओं को शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ राज्य सरकार जो है बालिकाओं को शिक्षा मिले, अच्छी शिक्षा मिले, इसे बढ़ाने के लिए जो है कुछ राज्य सरकार जो निर्धन परिवारों को, गरीब परिवारों को जो है कुछ वित्तीय सहायता प्रदान कर रहे हैं। वित्तीय सहायता का मतलब होता है यहाँ पर कि कुछ आर्थिक सहायता प्रदान करना। महिला संगठनों को समाज में महिलाओं को समान अवसर प्रदान करने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता उत्पन्न करनी चाहिए, तभी लैंगिक समानता का स्वप्न साकार हो सकेगा। तो इस तरह से आपको हमने इस चैप्टर में पढ़ाया कि किस तरह से जो है लैंगिक असमानता हमारे समाज में अगर हो रही है तो इसे ठीक किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर में हम मिलेंगे आगे, ठीक है। Thank you.